हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल, फीडी टैग मैं तो आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि राम मनुहर लोहिया आवदी उनिवर्सिटी की जो कोर्स वरक फीस है वो कब सम्मिट होने वाली है तो अभी तक साइट पर कुछ भी अपलोड नहीं किया गया है बट मेरे को जो इन्फरमेशन मिली है कि आपकी जो फीस सम्मिट होती है उसके बाद ही आपके डोकुमेंट सम्मिट होते है क्योंकि मैंने देखा था कि जो पिछली बाद जो आपकी कोर्स वरक फीस सम्मिट होई थी आइचिंग वो ओनलाइन होई थी है ना और फीस सम्मिट करने के 15 दिन के अंदर अंदर हमें अपने डोकुमेंट सम्मिट करने होते है और अगर मैं बात करूं अपने डोकुमेंट के क्या क्या डोकुमेंट यूज होंगे तो देखिए अपनी जो नॉर्मल से जो 10th 12th ग्रेजबेशन पोस्ट ग्रेजबेशन और अपना जो एप्लिकेशन फोर्म हो गया अपना जो रजल्ट आया है ठीक है उसकी फोटो कोपी भी आई ठीक चाहिएगी और अगर आपके पास प्रपोजल है तैन वह प्रपोजल भी आप यूज कर लेजिए वहां पर नेट गेट जी एरफ आपकी जो भी अगर कोई अधर एक्जाम आपका क्वालिफाई है वो यह वो भी आपको सम्मीट करना होगा इनके अलावा अग अगर कोई जोग करता है तो अनोसी and affidavit जाता है अगर कोई जोग करता है तही और जाता है जब आप सब के अलावा तो वो mention कर दिये जाएंगे बट अभी तक कुछ भी information नहीं आई है ये तो मैंने शिर्फ वो बताए है आपको जो की important document जो की लेके ही जाने हैं अगर इनके अलावा कोई और भी document होंगे तो वो हमें तरी पता चलेगा जब कोई notice निकल के आएगा जब हमें फीज समिट करनी होगी बस इतना है कि जो आपको फीज समिट करनी है साइद वो online ही फीज समिट करनी हो ठीक है notice आ जाएगा और उसके बाद 15 दिन के अंदर अंदर हमें अपने document समिट करने होते हैं और अपने document कहां पे समिट करने हैं वो साइद अपने department में ही समिट करने online कटे उसकी अभी confirmation नहीं है कि वो online होगी या offline हो सकता है वो online ही हो और document जो होंगे वो उसके बाद समिट होंगे है ना उसके बाद बात आएगी कि आपकी जो coursework की classes है वो कब लगेंगी और कहां पे लगेंगी अभी तक कुछ भी confirm नहीं है coursework की class सबकी अलग अलग लगेगी या फिर एक साथ लगेगी ठीक है जिसको जो college मिलेगा और याद रखिएगा चाहे कोई government job करता हो चाहे कोई private job करता हो लेकिन coursework की classes आपको लगानी है क्योंकि जो आपकी attendance है 75% तो आपकी होने ही चाहिए ठीक है अगर आपकी 75% attendance नहीं होगी तो आपको एक्जाम में नहीं बैठने दिया जाएगा याद रखिएगा coursework की classes आपको लगाने जरूरी है क्योंकि उसके बाद ही आपका research topic decide हो पाएगा ठीक है coursework आगर आप लगाते हो coursework आप जब complete कर लेते हो और मैंने आपको बताया था कि syllabus आपका क्या रहने वाला है अगर कुछ change कर दे तो पता नहीं पिछली बार आपका यहीं था syllabus ठीक है आप classes लगाईएगा बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और याद रखना 75% attendance वहाँ पे minimum बोला हुआ है कि यह तो आपको लेनी ही है उसके बाद ही आपका research topic decide होता है then आपका college आपको मिलता है कि college की allotment होगी साथ पहले तो यह नहीं बताएंगे क्योंकि course work के बाद ही साथ अलोट करेंगे college तो उससे पहले तो हमें course work ही करना है और और कुछ कहा भी नहीं सकते कि पहले दे दे या कुछ और क्योंकि अभी तक कुछ notice नहीं आया यह तो question थे बार-बार comment आ रहे थे इसलिए मैंने यह video बना दी बट अभी तक कुछ confirmation नहीं है जैसे ही कोई भी confirmation होगी मैं video जरूर बनाऊंगी ठीक है बट मैं हर रोज एक बार check करते हूं website को एक बार क्या दो तिन बार ही कर लेती हूं बलकी लेकिन कुछ भी information वहाँ पर नहीं आई है भी तक ठीक है सबसे पहले तो notice आपका fees submit के लिए ही आएगा कि coursework की fees आपको submit करनी है अगर मैं बात करूं coursework की fees की तो जो full time वाले है उनको 25,000 वहाँ पर देनी है अगर कोई part time है तो 50,000 ओकी यह आपकी coursework फीस रहने वाली है बिलकुल double कर रखी है न जो full time है 25 है और part time वालों के लिए 50 है छीक है ओके थैंक्यू सो मच